चालू वित्त वर्ष में खली निर्यात में लगातार तेजी देखने को मिल रही है। दरअसल पिछले महीने भी खली निर्यात में इजाफा हुआ है। खली निर्यात बढ़ने की मुख्य वजह सोया खली का निर्यात ढाई गुना से ज्यादा बढ़ना है। Solvent Extractors Association of India C से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2023 के दिसंबर महीने में पाँच दशमलव तीन दो लाख टन खली का निर्यात हुआ है, जबकि वर्ष 2022 के दिसंबर महीने में चार दशमलव तीन तीन लाख टन निर्यात हुआ था। इस तरह से देखा जाए तो इस दिसंबर खली निर्यात में तेईस फीसदी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। चालू वित्त वर्ष में अप्रैल से दिसंबर अवधि में खली निर्यात में चौबीस फीसदी इजाफा हुआ है। चालू वित्त वर्ष में दिसंबर तक चौंतीस दशमलव नौ छह लाख टन खली का निर्यात हो चुका है, जबकि पिछले वित्त वर्ष में दिसंबर तक यह आंकड़ा अट्ठाईस दशमलव एक छह लाख टन था। इसके साथ ही चालू वित्त वर्ष में सोया खली के निर्यात में बड़ी बढ़ोतरी की वजह वैश्विक बाजार में सोया खली की मांग काफी बढ़ना है। हाल के महीनों में अर्जेंटीना की ओर से इसकी सप्लाई में कमी आई है। साथ ही भारतीय सोया खली मूल्य के लिहाज से प्रतिस्पर्धी है, इसलिए इसकी निर्यात मांग बढ़ रही है। चालू वित्त वर्ष में दिसंबर तक बारह दशमलव एक शून्य लाख टन सोया खली का निर्यात हो चुका है। पिछली समान अवधि में यह आंकड़ा चार दशमलव चार छह लाख टन ही था। जाहिर है इस वित्त वर्ष सोया खली के निर्यात में ढाई गुना से ज्यादा इजाफा हुआ है। चालू वित्त वर्ष में दिसंबर तक sarson खली का निर्यात करीब नौ फीसदी बढ़कर अठारह दशमलव दो तीन लाख टन हो गया है। पिछले वित्त वर्ष sarson खली का निर्यात बाईस दशमलव नौ छह लाख टन के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था। चालू वित्त वर्ष में डी oil राइस ब्रांड के निर्यात पर प्रतिबंध का असर दिख रहा है और इसका निर्यात घटकर आधे से भी कम एक दशमलव पाँच एक लाख टन रह गया। पिछले वित्त वर्ष दिसंबर तक तीन दशमलव नौ छह लाख टन निर्यात हुआ था। मूंगफली खली का निर्यात भी बीस हजार छह सौ अट्ठानवे टन से घटकर तेरह हजार आठ सौ आठ टन रह गया, जबकि अरंडी खली का निर्यात दो दशमलव आठ दो लाख टन से बढ़कर दो दशमलव नौ छह लाख टन हो गया। Bureau report, Market Times TV.